चार मेंडर मैं फायर टाइप पोकेमोन रहता था डेमियन के साथ ही वास्थ द ओनली वन उसके लिए कुछ भी मैं कर सकता कुरबान पर उसे मेरी ताकत का यहां ना था पहचान फो छोड़ के चला गया मुझे जंगलों के बीच में करता इंतजार उसका इसे उम्मीद में वो लॉन्ट के आये का मुझे सीने से लगाए का पर ना कभी वो आया क्या लिखा मेरे नसीब में फिर एश वहां आया मुझे को चाहता वो बचाना वो देमियन को बात यह चाहता वताना की चारमेंडर आज भी है उसके इंतजार में पर देमियन को लगता मेरा होना ही बेकार है फिर एश ने मुझे वहां बारिशे बचाया उसने नर्स जोई से मेरा इलाज भी कराया पर अगनी सुबह भागा वापस अपने उसी स्थान पर देखा जब पिकाचु टीम रोकेट के है जाल पे तब उसको मैं बचाया किया पावर मेरा यूस डेमियन ये देख के फिर किया महसूस वो आया वापस मुझे बनाने अपना पोकेमॉन पर मैं मान चुका था एश को मेरा कप्तान तब से हर एक बैटल में मैं एश के हूँ साथ फ्वायर इन मा टेल रख काफी प्रायिट काफी जाधा एटि योट तब शिर करें मैं चार मैलियन पे जब हुआ इबॉल भूल गया मेरा एश के प्रती रिजॉल्व उसकी पाते ना मैं मानू मूंसे आग मैं उछ्चालू कर आ सीश ना छोड़ा मुझसे अपना होप, चारी जाट बनके जाना होता, क्या है असली ताकत, दुश्मनों को मैं हर रहा हूँ, बढ़ते जाती पावर बाते मानूं, ना मैं एश की रहूँ, in my own, परू लेट के अर्राम, I will chill in my zone, पॉली बाद से जब हारा तब हुआ ये एहसास, मेरे पूरे बद पे भी एश ना छोड़े साथ, तब जाके मैंने माना उसे अपना असली ट्रेनर, और दोस्ती की वहां करी नई शुरवार, फिर विकाजू संग दोस्ती कर लोगों को हराया, एश को फ्लेम बैज, मैंने ही द टीम रॉकेट को मैं वैली पे ना आने दूंगा, अंदर ऐसे करके मैं सब का दिल जीता वहां, फिर रुख गया वैली पे औरों के साथ, एश हो गया उदास, पर वो जानता ये बात, चाहे कितना भी दूर हो जा एक दूजे से हम, पर ये दिल का रिष्टा ना होगा समाब फायर जभी करू यहां ब्लो, राखो जाते मेरे सारे फो, काफी प्राइट काफी जादा एटिट्योड, तभी हरकते मेरी लगे रूट, करू ना मैं परवा आगे है कौन, आग से उन पिग रादु बॉंग, काफी प्राइट काफी जादा एटिट्योड, तभी हरकते मेरी झाले के रूरू